हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart engineer पर। मेरा नाम है राधे, मैं आज सर्वेइंग सब्जेक्ट से related chain and tape survey के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए कि जिससे से आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आप तक मिलती रहे। और फ्रेंड्स, अगर आप इंजीनियरिंग फील्ड से और भी अपडेट लेना चाहते हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज के साथ ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर नीचे मेंशन किया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो की मैं बात करूं तो आज की वीडियो में मैंने बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो चेनिंग में यानी chain and tape survey में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कहा जा सकता है, यानी इस टॉपिक का बहुत अच्छी तरह से जिक्र किया जाता है, जिसका नाम है फ्रेंड्स यहाँ पर errors in chaining. जी हाँ friends, errors and errors in chaining यानी चेनिंग प्रोसेस जब हम करते हैं तो उसके अंदर जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं एरर आएगा। तो वो एरर क्या क्या है, किस तरह से एरर होती है, अगर मैं आपको पहले से बता दूं तो आप जब भी चेनिंग प्रोसेस करोगे तो उस एरर को ध्यान में रखोगे। एरर तो कोई भी चीज में आएगी मैं मानता हूं, लेकिन अगर फ्रेंड्स पहले से ही पता हो हाँ ये चीज में एरर आती तो उस चीज में हम सावधानी रखेंगे और उसमें सेफ्टी रखेंगे, तो जिससे हमारा वो वस्तु या फिर वो भी जो भी हमारा प्रोसेस है वो अच्छी तरह से होगा, यानी उसमें थोड़ा कम एरर आएगा। तो फ्रेंड्स, इसमें किस तरह से एरर आती है चलिए उसे समझ लेते हैं। तो इसमें पहला एरर आता है फ्रेंड्स कॉम्पनसेटिंग एरर, दूसरा हमारा आता है क्यूमुलेटिव एरर और तीसरा हमारा आता है पर्सनल मिस्टेक। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कॉम्पनसेटिंग एरर क्या कहता है, आइए उसकी डेफिनेशन के माध्यम से हम अच्छी तरह से समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स, क्या कहता है इसका डेफिनेशन कि the error which may occur in the either directions and tends to compensate are called compensating error. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या कहता है कि जो भी हमारा एरर है वह एक ही दिशा में नहीं, मतलब एक ही दिशा में नहीं बल्कि अलग-अलग दिशा में आता है, मतलब अलग-अलग दिशा में आने की चांसेस रहती हैं। और इस एरर को जब हम, इस एरर को हम जब हटाते हैं या फिर इस एरर को जब हम खत्म करते हैं तो वह हमारा कॉम्पनसेट यानी जो उस एरर के लिए भरपाई करते हैं, यानी उस एरर के लिए जो भी हम पूर्ण यानी जो भी उस एरर को चाहिए यानी जो भी उस एरर आ रहा है उसे दूर करते हैं, तो फ्रेंड्स इसे हम कहेंगे कॉम्पनसेटिंग एरर। जी हाँ, मतलब कहा जाए कि जो भी हमारा एरर आएगा, जिसके लिए एरर आ रहा है, जैसे कि रेंजिंग खराब है, जैसे कि हम रेंजिंग प्रोसेस नहीं कर पा रहे हैं, हम जिस डायरेक्शन में जा रहे हो डायरेक्शन अच्छा नहीं, उस एरर को अगर मैं दूर कर देता हूं तो उसे मैं कहूंगा कॉम्पनसेटिंग एरर। जी हाँ फ्रेंड्स, अब इसका फ्रेंड्स हमारा दूसरा क्या आएगा, क्यूमुलेटिव एरर। जी हाँ फ्रेंड्स, क्यूमुलेटिव एरर क्या कहता है, इसकी भी डेफिनेशन देख लेते हैं कि the error which occur in the same directions and tend to accumulate are called cumulative error. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या कह रहा है कि हम एक ही डायरेक्शन में जब सर्वे लाइन करें, chain survey करेंगे तो जो हमारा एरर उत्पन्न होकर क्या आएगा तो हम सारी उस एरर को काउंट करेंगे। जी हाँ, उस सबको ऐड कर लेंगे। हाँ, अक्यूमुलेट यानी उस सभी को हम ऐड कर लेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स उस एरर को मैं कहूंगा क्यूमुलेटिव एरर। जी हाँ, और फ्रेंड्स इसके बाद क्या आता है, एरर में भी अराइजर फ्रॉम, इसके बाद अब इसमें एरर कौन कौन से हैं, तो फ्रेंड्स इसके बाद आएगा इनकरेक्ट लेंथ ऑफ चेन और टेप। जी हाँ friends, incorrect length of chain और टेप मैंने आपको बताया, इसके ऊपर मैंने आपको सम्स भी कराया है, तो आप उसे देख सकते हो मेरी वीडियो में। मेरी वीडियो जो है मैंने यहाँ पर बता करके रखा है इसको अच्छी तरह से, इन सभी जो भी हमारी एरर है मैंने इन सभी को यहाँ पर अच्छी तरह से लिखा है कि आपको अगर इस नोट की जरूरत पड़े, मैं इन सारी नोटों को अपलोड करने वाला हूँ। जब हमारा चेन एंड tape survey खत्म होगा, यानी एक एक चैप्टर जिस तरह से खत्म होगा, मैं सारी नोटों को अपलोड करूंगा जिससे आप इसका यूज कर सको, आसानी पूर्वक पेपर में लिख सको। तो फ्रेंड्स इसलिए मैंने सबको लिख करके रखा और आपकी जरूरत हो तो मैं इसे गूगल ड्राइव पर अपलोड कर दूंगा और उसकी लिंक मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप आसानी पूर्वक इसका यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने सबको लिख रखा और मैं यहाँ पर क्या कह रहा हूँ कि इनकरेक्ट लेंथ ऑफ चेन और टेप में क्या आएगा फ्रेंड्स, ये इसकी कौन सी वीडियो देखनी है आपको, error due to incorrect chain. जी हाँ फ्रेंड्स, इसकी वीडियो आप देख लीजिए तो आसानी पूर्वक आपको पता चल जाएगा कि चेन में किस तरह से इनकरेक्शन आती है, उसको किस तरह से बताया जाता है, उसके सम्स किस तरह से किए जाते हैं। मैंने सारे सब कुछ आपको क्लियर कर रखे हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को मैं ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता तो इसको मैं रहने देता हूँ, आप वीडियो देख लीजिएगा और कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स आगे हमारा आता है बेड रेंजिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, बेड रेंजिंग क्या है फ्रेंड्स, हम जब भी रेंजिंग प्रोसेस करते हैं तो हमसे रेंजिंग प्रोसेस अच्छी तरह से नहीं हो पाती है, तो उस रेंजिंग प्रोसेस में जो भी प्रॉब्लमें क्रिएट होती हैं तो फ्रेंड्स ऐसा मैं कह सकता हूँ कि हमारा एक ही डायरेक्शन में होता है, तो इसीलिए फ्रेंड्स इसको क्या कहते हैं, it is always to cumulative error. मतलब जो एक ही डायरेक्शन में हमारा एरर आता है तो हम उसे कहेंगे क्यूमुलेटिव एरर। तो फ्रेंड्स अगर हम जब भी चेन प्रोसेस करें तो हम अपने रेंजिंग पर ध्यान रखेंगे जिससे हमारा बेड रेंजिंग की प्रॉब्लम ना हो, तो हम इस एरर को भी रोक सकते हैं। फ्रेंड्स हमारा दूसरा क्या आता है, केयरलेस होल्डिंग एंड मार्किंग। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या कह रहा है कि केयरलेस होल्डिंग, जब भी हम चेन प्रोसेस को हमारा फॉलोअर यानी जो भी हमारा लीडर रहता है, यानी chaining प्रोसेस में जब हम लीडर को खड़ा करते हैं और लीडर जब अपने फॉलोअर को आगे भेजता है चेन लेकर के, तो वह केयरलेस, जी हाँ, एक केयरलेस की तरह उस चेन को पकड़ता है या फिर होल्डिंग करता है, और जो भी हमारी मार्किंग पॉइंट जहां पर चेन खत्म होती है और जहां से चेन हमने स्टार्टअप किया है तो सब मतलब अच्छी तरह से नहीं करता। तो इस तरह से हमारा डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में उत्पन्न हो सकता है, कहीं पर भी हम फॉलोअर को भेज सकते हैं, यानी ये हमारा जो एरर है वो कहीं पर भी हो सकता है, तो इसीलिए इसको हम कहेंगे कॉम्पनसेटिंग एरर। जी हाँ फ्रेंड्स, आप याद रखिएगा कौन कौन से एरर किसमें आते हैं। तो फ्रेंड्स इसको मैं कहूंगा कॉम्पनसेटिंग एरर क्योंकि मेरा फॉलोअर है, मैं कोई भी डायरेक्शन में उसको भेज सकता हूं और कोई भी डायरेक्शन में मेरा एरर आ सकता है। फ्रेंड्स इसके बाद आएगा हमारा बेड स्ट्रेटिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर बेड स्ट्रेटिंग का मतलब क्या है फ्रेंड्स, जी हाँ फ्रेंड्स, बेड स्ट्रेटिंग का मतलब क्या है कि जब भी हम चेन को लेते हैं तो उसको स्ट्रेट नहीं करते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, या फिर जब भी हमारा जो भी फॉलोअर रहता है तो वह रेंजिंग रोड पर करके अच्छी तरह से खड़ा नहीं रहता स्ट्रेट, और इसके बाद जब भी हम चेन डालते हैं तो चेन को भी हम अच्छी तरह से स्ट्रेट करके रीडिंग नहीं लेते, उसके अंदर मतलब वो ढीलापन रहता है। तो इस तरह फ्रेंड्स उसमें भी प्रॉब्लम आती है और रीडिंग लेने में, और रीडिंग हमारी अच्छी तरह से नहीं आ पाती। तो फ्रेंड्स इसके बाद मैं आगे बात करूं तो नॉन हॉरिजेंटली। जी हाँ फ्रेंड्स, जब भी हम chaining प्रोसेस करते हैं तो हम जाहिर सी बात है कि कभी कभी हॉरिजेंटली के ऊपर नहीं करते, यानी हॉरिजेंटली सरफेस के ऊपर नहीं करते, डिफरेंट डिफरेंट सरफेस आते रहते हैं, हिली एरिया आएंगे नॉर्मली या फिर पहाड़ी एरिया आएंगे, पौंड एरिया आएंगे। तो फ्रेंड्स जाहिर सी बात है कि उसके अंदर जब हमारा चेंज आता है तो थोड़ा बहुत एरर उत्पन्न होता है, तो उसकी मदद से भी हम कह सकते हैं कि नॉन हॉरिजेंटली सरफेस रहे तो वहां पर भी हमारा एरर आता है। तो फ्रेंड्स अब इसके बाद बात करता हूं मैं ये भी हमारा एक ही डायरेक्शन में रहेगा। क्यों फ्रेंड्स? क्योंकि ये भी क्यूमुलेटिव एरर है, क्योंकि ये एक ही डायरेक्शन में कभी भी chaining प्रोसेस करेंगे तो एक ही डायरेक्शन में करेंगे, तो उस तरह से ये भी क्यूमुलेटिव एरर में गिना जाएगा। और इसके बाद फ्रेंड्स सेगिंग चेन। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने आपको इनडायरेक्ट chaining जब बताया था तो मैंने आपको बताया था कि जब हम चेन को लेते हैं यानी स्टेपिंग, स्टेपिंग मेथड की मदद से, तो स्टेपिंग मेथड यानी डायरेक्ट मेथड की मदद से हम करते हैं इनडायरेक्ट chaining, chaining प्रोसेस, तो उसमें फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि जब हम स्टेपिंग मेथड करते हैं तो उसके लिए हम एक मिनिमम डायरेक्शन, जी हाँ, जो हमारा 1.18 था हम उतना ही उतना ही अपने चेन को लेते हैं और उसके बाद लेने लगे तो सेगिंग यानी चेन हमारा झूल जाता है, यानी उसमें चेन में मतलब कुछ झूलापन आ जाता है, मतलब वो ढीला हो जाता है, जिससे हमारा उसकी रीडिंग अगर लेने जाए तो उसके लिंक का जो डिस्टेंस रहता है चेन के लिंक का वह हमारा बढ़ जाता है या फिर कम हो जाता है, ऐसा कुछ उसमें एरर उत्पन्न होती है। तो फ्रेंड्स उसे कहते हैं हम सेगिंग चेन। और फ्रेंड्स इसके बाद मैं बात करूं तो मेरा जो आता है वो वेरिएशंस इन टेम्परेचर। जी हाँ फ्रेंड्स, आप जानते हो कि हमारा चेन स्टील का होता है, तो जाहिर सी बात है कि फ्रेंड्स जब हम भी हम जब भी हम धूप में या फिर सन की लाइट में जब भी हम उस chaining प्रोसेस करते हैं, कोई भी chaining प्रोसेस करते हैं तो चेन हमारा बढ़ता है। जी हाँ, यानी स्पान होने लगता है, यानी उसमें उसमें भी थोड़ी एरर आ जाती है। और फ्रेंड्स इसके बाद मैं बात करूं कि अगर हमारा चेन ठंडी के मौसम में, जी हाँ, अगर हमारी ठंडी की मौसम हो उसके अंदर हम chaining प्रोसेस करते हैं तो जाहिर सी बात है हमारा चेन वह संकोच हो जाता है, मतलब छोटा हो जाता है, संकोचित होने लगता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये दोनों टेम्परेचर का असर होता है चेन के ऊपर। यह दोनों जो हमारे आते हैं एरर, उसे हम कहेंगे वेरिएशंस इन टेम्परेचर की मदद से आने वाले एरर। और फ्रेंड्स मैं आगे बात करूं वेरिएशंस इन पुल, जी हाँ फ्रेंड्स वेरिएशंस इन पुल की मैं कहूं तो जब भी हम चेन को खींचते हैं, पुल यानी खींचना, तो फ्रेंड्स जब भी हम चेन को खींचते हैं तो अच्छी तरह से नहीं खींचा जाता, यानी वो स्ट्रेट नहीं खींच सकते तो उसका खींच नहीं पाते, या फिर सामने वाला जो भी फॉलोअर रहता है वो स्ट्रेट नहीं खींचता, तो जिससे यह एरर उत्पन्न होता है और इससे हमारी रीडिंग अच्छी नहीं आती। तो फ्रेंड्स ये तो हो गए। अब इसके बाद फ्रेंड्स आते हैं हमारे पर्सनल मिस्टेक में एरर, जो हम खुद से एरर करते हैं जब भी हम चेन सर्वे करते हैं, और जाहिर सी बात है हर बार होता ही है। किस तरह से फ्रेंड्स डिस्प्लेसमेंट ऑफ एरोस, जी हाँ फ्रेंड्स जब भी हम एरो का डिस्प्लेसमेंट करते हैं तो एरो हम अच्छी तरह से नहीं कर पाते, एरो मतलब जो भी हम एरो को लगाते हैं तो हम अच्छी तरह से लगा नहीं पाते। और दूसरा हमारा फ्रेंड्स क्या है यहाँ पर reading of chain in wrong minor. जी हाँ फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी हमारा रीडिंग लेते हैं वो हमारा थोड़ा थोड़ा उसके अंदर माइनर आ जाता है, जैसे कि जो भी हम लेते हैं chaining में या फिर उस लिंक को गिनने में या फिर उस रीडिंग को लिखने में माइनर आ जाता है। फ्रेंड्स के बाद क्या आता है मिस रेंजिंग। जी हाँ फ्रेंड्स यहाँ पर मिस रेंजिंग है। मिस रेंजिंग मतलब जब भी हम रेंजिंग प्रोसेस खुद की मदद से करते हैं तो उस रेंजिंग प्रोसेस को आपको पता है कि हमारी रेंजिंग कभी कभार गलत हो जाती है, जैसे कि सामने वाला फॉलोअर हो या फिर साम, या फिर सामने करने वाला जो सर्वेयर हो या फिर लीडर हो। तो फ्रेंड्स अगर दोनों करते हो रेंजिंग तो जाहिर सी बात है कि दोनों में मिस्टेक हो जाती है, थोड़ी बहुत इधर उधर वो खसक जाते हैं या फिर इधर उधर हट जाते हैं, तो ये हमारी मिस रेंजिंग हो जाती है। इससे भी हमें ध्यान रखना चाहिए जब भी हम chaining प्रोसेस करें तब। तो फ्रेंड्स इसके बाद हमारा क्या आता है Noting the reading in wrong way. जी हाँ फ्रेंड्स, जब भी हम रीडिंग लिखते हैं तो कभी-कभी रॉन्ग वे में रीडिंग लिख देते हैं। जैसे कि लिखना था चेनिंग प्रोसेस, इसका इस साइड मतलब राइट लेफ्ट, राइट लेफ्ट का नहीं समझ करके, जैसे कि राइट का ऑफसेट था तो राइट के ऑफसेट की रीडिंग लिखने में या फिर उसका डिस्टेंस लिखने में या फिर जो भी डिस्टेंस का हम कन्वर्टिंग, कन्वर्टिंग करते हैं स्केलिंग, तो वो सब गलत लिख देते हैं, तो उस तरह से भी हमारा यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। फिर इसका फ्रेंड्स क्या आता है, miscounting by loose of arrows. जी हाँ फ्रेंड्स, जब हमारा एरो लगाते हैं और वो लूज हो तो जाहिर सी बात है कि चेन का धक्का लगने से या फिर हवे के ही धक्के लगने से और लूज हो तो हमारा एरो गिर जाता है, तो जिससे हमारा चेन खसक जाता है और हमारी चेन की जो लिंक रहती है हम उसे, जो हमारी चेन, चेन की लिंक की डिस्टेंस रहती है जो उसे हम मिस काउंट करते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अब इसके बाद फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्या आता है कि incorrect counting of numbers of chain. जी हाँ फ्रेंड्स, जो भी हमारे चेन लेते हैं और उसमें हम जब भी चेन डालते हैं, जैसे कि बहुत लंबा प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो जैसे कि 10-15 चेन का मैंने यूज किया है तो उसके अंदर बीच में हमारा जो चेनिंग लिंक रहती है उसको काउंट करने में कभी कभार मेरे से भूल हो सकती है, हो जाएगी, या फिर कभी कभी मैं ऐसे करूंगा कि जैसे मान लेते बहुत लंबा चेन है, मैं 50 60 70 80 लिंक गिना और 80 लिंक गिनने के बाद शायद मैं कोई काम में हो गया, फिर मैं पानी पीने लगा, फिर समथिंग लाइक दैट कुछ भी करने लगा, तो मैं वो चेन का भूल भी सकता हूँ। तो फ्रेंड्स उसमें जब मैं चेन के लिंक भूल जाता हूँ तो एक दो चेन, चेन के लिंक वहां पर मिस्टेक हो जाती है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमें इस चीज का भी ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स अगर आप इन सारे एररों का ध्यान रख के चेनिंग प्रोसेस करो तो मैं कह सकता हूं कि आपकी चेनिंग प्रोसेस अच्छी तरह से हो पाएगी, और आप इन एररों को ना करो तो जी हाँ फ्रेंड्स आप अच्छी तरह से चेनिंग प्रोसेस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आपकी आज की वीडियो यहीं तक है और आज की वीडियो अगर आपको पसंद आती हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, जिससे मुझे आगे वाली वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलती रहे। और फ्रेंड्स इसके बाद हमारी चेनिंग प्रोसेस की आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो रहेगी वो हमारी लास्ट वीडियो रहेगी, और इसके बाद मैं चालू करूंगा कंपास सर्वे। तो फ्रेंड्स आप, आपने आज तक का वीडियो देखा, इसके लिए thank you so much for watching my video. तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो की तरफ। Bye bye and take care and good bye.